आवश्यक सूचना यूट्यूब चैनल RICHI के वीडियो पर दवाइयों की सामान्य जानकारी के लिए वीडियो अपलोड किए जाते हैं। किसी भी वीडियो में खुद से दवा लेने सेल्फ मेडिकेशन के लिए सलाह नहीं दी जाती है। किसी भी प्रकार की दवा खाने से पहले डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। यदि कोई भी व्यक्ति वीडियो देखकर खुद से दवा लेता है तो वह स्वयं किसी भी प्रकार के नुकसान के लिए जिम्मेदार होगा। धन्यवाद।
Hello guys, welcome back to RICHI के VIDEOS। तो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक मेडिकल स्टोर को Start करने में क्या-क्या Challenges और किन-किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो गाइस, अगर आप भी मेडिकल स्टोर को Start करने की सोच रहे हैं या Start करने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसीलिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और गाइस, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को चलिए Start करते हैं। तो गाइस, medical स्टोर को लेकर ज़्यादातर लोगों के दिमाग में ये इमेज बनी हुई है कि बहुत अच्छा बिजनेस है, हाईली प्रॉफिटेबल मार्जिन बिजनेस है, कस्टमर के पर्चे को देखकर दवाई निकाल कर ही तो देनी है, कोई भी कर सकता है, आसान तो है। पर दोस्तों, ये जो इतना आसान दिखता है ये इतना आसान है नहीं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि मेडिकल स्टोर को Start करने के पहले और बाद में क्या-क्या Challenges आते हैं, जिसमें सबसे पहला चैलेंज है दवाइयों की जानकारी, यानी कि नॉलेज अबाउट मेडिसिन। एक मेडिकल स्टोर को Start करने के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है सभी दवाइयों की सही जानकारी। अगर आपको मेडिसिन का नॉलेज ही नहीं होगा तो आप कस्टमर्स को दोगे क्या? अगर आपको प्रिस्क्रिप्शन ही समझ में नहीं आएगा तो आप कस्टमर्स को सर्व क्या करेंगे? आप ऐसे में कस्टमर्स को गलत दवाई भी दे सकते हैं और उनकी परेशानी और बढ़ सकती है। तो अपने मेडिकल स्टोर को Start करने से पहले अगर आपको मेडिकल स्टोर का काम आता है तब तो ठीक है, पर अगर आपको मेडिकल स्टोर का काम नहीं आता है, आपको मेडिकल स्टोर का नॉलेज नहीं है, दवाइयों का नॉलेज नहीं है, तो आप अपने गांव में या अपने शहर में किसी बड़े मेडिकल स्टोर पर या किसी बड़े रिटेल फार्मेसी काउंटर पर एक या दो साल के लिए काम सीखें और ट्रेनिंग लें, जिससे आपको मेडिकल स्टोर की अच्छी जानकारी हो जाएगी और आपको मेडिकल स्टोर का अच्छा नॉलेज मिल जाएगा। इसके आगे नेक्स्ट चैलेंज है मेडिकल स्टोर के लिए सही लोकेशन ढूंढना। किसी भी मेडिकल स्टोर के लिए उसकी लोकेशन ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, पर एक सही लोकेशन कैसे ढूंढें या एक सही लोकेशन का चयन कैसे करें? तो जिस भी लोकेशन पर आप अपना मेडिकल स्टोर Start करने वाले हैं या Start करना चाह रहे हैं, आप उस लोकेशन का या उस एरिया का एनालिसिस कीजिए। मतलब आप ये पता कीजिए कि उस एरिया में पहले से कितने हॉस्पिटल्स हैं, कितने डॉक्टर क्लिनिक्स हैं, कितने मेडिकल स्टोर्स हैं, उस एरिया की पॉपुलेशन कितनी है, हॉस्पिटल्स की ओपीडी कितनी है, डॉक्टर क्लिनिक से आने वाली प्रिस्क्रिप्शन की सेल कितनी है, मेडिकल स्टोर्स कितने हैं। अगर आपने ये एनालिसिस सही से किया है तो आप डेफिनेटली अपने मेडिकल स्टोर्स के लिए एक अच्छी लोकेशन ढूंढ पाएंगे। और अगर उस एरिया में कोई हॉस्पिटल या कोई डॉक्टर क्लिनिक नहीं है और पहले से ही बहुत सारे मेडिकल स्टोर्स हैं, तो आप अपने मेडिकल स्टोर को ऑलरेडी कंपटीशन एरिया में खोलने से बच पाएंगे।
इसके बाद नेक्स्ट चैलेंज है स्टॉक्स या इन्वेंट्री। अब आपने काम तो सीख लिया, मेडिकल स्टोर के लिए एक अच्छी लोकेशन भी ढूंढ ली, पर उस मेडिकल स्टोर में माल क्या-क्या रखें, कौन-कौन सी दवाई रखें और कितनी क्वांटिटी में रखें, ये सबसे बड़ा सवाल है। क्योंकि मेडिकल स्टोर को Start करते समय किसी को ये पता नहीं होता है कि उस एरिया में कौन-कौन से प्रोडक्ट्स या कौन-कौन सी मेडिसिन डिमांडेड है, और ऐसे में दुकानदार अपनी दुकान में अनवांटेड बहुत सारा माल स्टॉक कर लेते हैं और वो प्रोडक्ट्स दुकान में रखे रखे ही एक्सपायर हो जाते हैं, जिससे दुकानदार को काफ़ी नुकसान होता है और दुकानदार जहां उन्हें प्रॉफिट बुक करना था वहां वो नुकसान का सामना करते हैं। इसीलिए आप अपनी दुकान की इन्वेंट्री को मैनेज करने के लिए आप सबसे पहले अपने एरिया के डिस्ट्रीब्यूटर से मिलें और ज़्यादा चलने वाली आइटम की लिस्ट लें और उनसे जानकारी लें, और उसके बाद आप अपने एरिया के हॉस्पिटल्स और डॉक्टर क्लिनिक्स में जाएं और डॉक्टर से प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन्स की लिस्ट लीजिए, जिससे आपको बहुत मदद मिलेगी। और इसके साथ ही आपकी दुकान में जो भी कस्टमर्स आते हैं और वो जो भी प्रोडक्ट आपसे डिमांड करते हैं, यदि वो प्रोडक्ट आपकी दुकान पर अवेलेबल नहीं है तो आप उस प्रोडक्ट को अपनी कॉपी में नोट डाउन करें और हाथों हाथ अपनी दुकान की रेंज को मेंटेन करें, जिससे आपकी दुकान की रेंज मेंटेन रहेगी। इससे आपको धीरे-धीरे पता चल जाएगा कि आपके एरिया में कौन से प्रोडक्ट डिमांडेड हैं। इसके बाद नेक्स्ट चैलेंज है इन्वेंट्री मैनेजमेंट। अब आपने दुकान में दवाइयाँ भी रख ली, कस्टमर्स भी आने लग गए, पर कैसे पता करें कि दुकान में कौन सी दवाई ख़त्म हो चुकी है या कौन सी दवाई एक्सपायर हो चुकी है या कौन सी दवाई ख़त्म होने वाली है या कौन सी दवाई एक्सपायर होने वाली है। मेडिकल स्टोर में सबसे ज़्यादा नुकसान एक्सपायरी और स्टॉक आउट के कारण ही होता है। अब इस नुकसान से बचने के लिए और आपको ये पहले से ही पता चल जाए कि दुकान में कौन सी दवाई ख़त्म होने वाली है या कौन सी दवाई एक्सपायर होने वाली है, इसके लिए आप अपनी दुकान में इन्वेंट्री सॉफ्टवेयर का यूज़ कीजिए। इन्वेंट्री सॉफ्टवेयर आपको पहले से ही अलर्ट मैसेजेस देकर ये बता देगा कि आपकी दुकान में ये मेडिसिन खत्म होने वाली है या ये दवाई एक्सपायर होने वाली है, जिससे आप अपनी दुकान की रेंज को पहले से ही मेंटेन कर सकते हैं। और साथ ही इन्वेंट्री मैनेजमेंट की वजह से आप अपनी दुकान की इन्वेंट्री को काफ़ी आसानी से मैनेज कर सकते हैं। इसके आगे नेक्स्ट चैलेंज है सही डिस्ट्रीब्यूटर ढूंढना। देखिए, मार्केट में एक ही कंपनी के बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं, पर सभी के रेट्स अलग-अलग होते हैं। आप अपनी दुकान के लिए एक सही डिस्ट्रीब्यूटर कैसे ढूंढ सकते हैं, उसके लिए आपको सभी डिस्ट्रीब्यूटर से संपर्क करना होगा और उनसे एक-एक बार माल परचेज करके देखना होगा।
आपको जो डिस्ट्रीब्यूटर सही रेट्स, सही डिस्काउंट्स और सभी स्कीम्स दे, आप उन्हें कंपेयर करके देखें और जो भी आपको ये सारी चीज़ें दे रहा है आप अपना माल उसी से लेना कंटिन्यू रखें। ऐसे करके आपको एक अच्छा डिस्ट्रीब्यूटर मिल जाएगा। इसके आगे नेक्स्ट चैलेंज है डॉक्टर रिलेशनशिप। अब देखिए, डॉक्टर्स भी बहुत सारे ब्रांड्स की मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं। कुछ डॉक्टर्स सभी ब्रांड्स की मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं और कुछ डॉक्टर्स कुछ पर्टिकुलर ब्रांड्स की पीसीडी कंपनीज की मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं। अब आपकी दुकान में सभी ब्रांड्स की मेडिसिन का अगर कोई प्रिस्क्रिप्शन आया तो वो तो आप सर्व कर ही देंगे, पर यदि कोई डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन पीसीडी कंपनीज की मेडिसिन का आ गया तो वो आपको समझ में नहीं आएगा और ऐसे में आप वो कस्टमर्स को वो प्रिस्क्रिप्शन सर्व नहीं कर पाएंगे। इसीलिए आप मंथ में एक या दो बार डॉक्टर क्लिनिक्स या हॉस्पिटल में विजिट कीजिए और डॉक्टर से अच्छा रिलेशन क्रिएट कीजिए, जिससे डॉक्टर्स भी कहीं ना कहीं आपकी हेल्प करेंगे। जैसे यदि कोई कस्टमर आपकी दुकान में आता है और उस प्रिस्क्रिप्शन की यदि कोई दवाई आपको समझ में नहीं आती है तो आप डॉक्टर को सीधा कॉल करके उस मेडिसिन के बारे में पूछ सकते हैं और डॉक्टर आपको बिल्कुल वो मेडिसिन के बारे में बताएंगे। ऐसे आप डॉक्टर से अच्छा रिलेशन बना सकते हैं। इसके आगे नेक्स्ट चैलेंज है रिपीट ऑर्डर्स फ्रॉम कस्टमर्स। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि आपने मेडिकल स्टोर स्टार्ट किया और पहले दिन से ही कस्टमर्स की लाइन लगने लग जाए। ऐसा ज़रूर होगा कि कस्टमर्स ने आपसे कोई दवाई मांगी और वो दवाई आपकी दुकान पर अवेलेबल ना हो। ऐसे में आपको कस्टमर्स को मना करना पड़ेगा और वो कस्टमर बाउंस हो जाएगा और वो कस्टमर आपकी दुकान पर दोबारा नहीं आएगा। इसके लिए आप अपने दुकान में शॉर्ट बुक का यूज़ कीजिए। जैसे कोई कस्टमर आपकी दुकान से खाली हाथ लौटता है तो उस कस्टमर की मेडिसिन या प्रोडक्ट आप अपनी शॉर्ट बुक में लिस्ट कीजिए और उस प्रोडक्ट को फटाफट से आप मंगवा लीजिए। इसके बाद आप अपनी दुकान में अपने कस्टमर्स के सेल को रिकॉर्ड कीजिए। जैसे ही कोई कस्टमर डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर का प्रिस्क्रिप्शन लेकर आता है तो आप उन मेडिसिन को उस समय दे दीजिए और जैसे ही वो मेडिसिन उन आपके कस्टमर्स की ख़त्म होने वाली रहे, उसके बाद आप अपने कस्टमर्स को कॉल करके उनकी ख़त्म हुई मेडिसिन के बारे में कॉल करके बताइए। इसके बाद यदि कोई पेशेंट आपकी दुकान पर प्रिस्क्रिप्शन लेकर आता है तो आप उस पेशेंट को वो पूरा प्रिस्क्रिप्शन समझाएं, जैसे कि दवाई लेने का टाइम, दवाई लेने का डोज, ये सारी चीज़ें आप उस पेशेंट को अच्छे से समझाएं और उसकी काउंसलिंग कीजिए, जिससे वो पेशेंट आपका परमानेंट कस्टमर बन जाएगा और वो दोबारा आप ही की दुकान से ख़रीदारी करेगा। इसके आगे नेक्स्ट चैलेंज है डिस्काउंट।
आप अपनी दुकान में डिस्काउंट को अवॉइड ही कीजिए और हो सके जहाँ तक कम से कम डिस्काउंट दीजिए, क्योंकि पहले से ही मार्जिन बहुत कम होता है। उसके बाद आपको अपनी दुकान का रेंट, इलेक्ट्रिसिटी और खुद का प्रॉफिट भी निकालना होता है। ये सब मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है। डिस्काउंट के अलावा आप अपने कस्टमर्स को वेरियस सर्विसेज दे सकते हैं, जैसे free patient counselling, free BP checkup, free weight checkup. इस तरीके से आपके कस्टमर्स आपसे कनेक्टेड रहेंगे और वो दोबारा आप ही की दुकान से सामान खरीदेंगे। तो गाइस, इस वीडियो में हमने बात की कि एक मेडिकल स्टोर को Start करने से पहले और Start करने के बाद किन-किन Challenges से गुजरना पड़ता है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ ऐसी फार्मेसी रिलेटेड VIDEOS के साथ, तब तक के लिए भारत माता की जय।